तो मैं आता हूं सीधा पॉइंट पर। WhatsApp Status को डायरेक्ट Facebook story Me Kaise Lagaye हैं बिना किसी ऐप के ऑटोमेटिकली। जी हां दोस्तों, ये काम आप ऑटोमेटिकली कर सकते हैं। आपको WhatsApp में सिर्फ एक सेटिंग करना है। इसके बाद जब भी आप WhatsApp Status में कोई भी फोटो या वीडियो लगाएंगे वो ऑटोमेटिकली आपकी Facebook story में भी upload हो जाएगा। आपको share करने की या फॉरवर्ड करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, WhatsApp में न्यू अपडेट आया है, आपको WhatsApp को अपडेट करना है, स्टेटस वाले सेक्शन में आना है, ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहां पर आपको स्टेटस प्राइवेसी पर क्लिक करना है। तो यहां पर आपको न्यू अपडेट देखने के लिए मिलेगा Facebook, आप देख सकते हैं, आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहां पर आपको कुछ इंफॉर्मेशन दिखाई देगी, share your status to Facebook story. ठीक है, तो यहां पर आपको नीचे गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। इसके बाद इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। आपने दोस्तों अपने मोबाइल में जो Facebook ऐप है उसके अंदर जो आपने अकाउंट लॉगिन कर रखा है Facebook के अंदर, वही अकाउंट आपको यहाँ पर दिखाई देगा। आपको यहाँ पर एग्री पर क्लिक कर देना है। एग्री पर क्लिक करने के बाद कुछ ही सेकंड में जो आपका Facebook अकाउंट है WhatsApp से लिंक हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर Facebook है, उसके नीचे मेरा यूजर नेम दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों क्या करना है, हमें यहाँ पर Facebook पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर एक सेटिंग आपको मिलेगी, always share to Facebook story. अगर दोस्तों ये सेटिंग बंद रहेगी, इसके बाद अगर आप WhatsApp पर कोई भी स्टेटस लगाएंगे तो आपको मैनुअली Facebook पर स्टेटस लगाना होगा। ठीक है, लेकिन अगर आप ये सेटिंग ऑन कर देंगे, ये सेटिंग ऑन करने के बाद अगर आप WhatsApp पर कोई भी स्टेटस लगाएंगे वो ऑटोमेटिकली Facebook story में upload हो जाएगा, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं होगी। ठीक है, तो ये सेटिंग को मैंने ऑन कर दिया है। अब यहां से हम बैक आते हैं, मैं आपको कोई स्टेटस लगाकर दिखाता हूं। तो यहां पर हम आते हैं गैलरी में। अब यहां से हम फोटो ले लेते हैं विराट कोहली का। ये वाला फोटो मैंने लिया और यहां पर मैंने लगा दिया। ठीक है, जैसे ही ये WhatsApp में upload होगा तो ऑटोमेटिकली दोस्तों ये WhatsApp के सॉरी Facebook की स्टोरी में भी upload हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर ये upload हो गया है। अगर आप देखना चाहते हैं Facebook story में आपका स्टेटस upload हुआ है या नहीं, तो आप WhatsApp में रहकर ही देख सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, स्टेटस पर क्लिक करना है, व्यू वाले ऑप्शन में आना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा टैप टू व्यू स्टोरी, आपको यहाँ पर क्लिक करना है तो सीधा आपका Facebook ऐप ओपन हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर आपको पेज को इस तरह से रिफ्रेश कर लेना है। पेज को रिफ्रेश करने के बाद आपकी स्टोरी में आपका जो स्टेटस है वो दिखाई देगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टेटस दिखाई दे रहा है। मैं इसे आपको ओपन करके भी दिखा देता हूं। तो इस तरह से दोस्तों आपको सिर्फ एक सेटिंग करना है, इसके बाद आपकी जो स्टोरी है automatic Facebook में लग जाएगी। बस आपको WhatsApp में स्टेटस लगाना है तो स्टेटस आपका जो है Facebook में भी upload हो जाएगा। ठीक है, लेकिन अगर आप ये सेटिंग को बंद करना चाहते हैं तो आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पर स्टेटस प्राइवेसी में आना है, यहाँ पर आपको Facebook पर क्लिक करना है। अगर ये सेटिंग बंद कर देंगे तो ऑटोमेटिकली स्टेटस upload नहीं होगा, आपको मैनुअल करना होगा। ठीक है, लेकिन आप इस सेटिंग को पूरी तरह से डिसेबल करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर disable status sharing to Facebook पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको डिसेबल पर क्लिक करना है, तो ये सेटिंग बंद हो जाएगी हमेशा के लिए। इसके बाद आपका जो स्टेटस है ऑटोमेटिकली Facebook story में upload नहीं होगा, दोबारा से आपको यहाँ पर सेटअप करना होगा। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिए।